नमस्कार दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है अपने YouTube channel science by Silodh में। तो चलिए बच्चों, परमपिता परमात्मा और सरस्वती माता के चरणों में मत्था टेक कर आशीर्वाद लेते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज की वीडियो का हमारा पहला क्वेश्चन है कि कोई साइकिल सवार किसी मोड़ में घूमता है तो वह, यानी जैसे ही ये बेंडिंग ऑफ रोड होते हैं और जैसे ही क्या कि साइकिल सवार इसमें से निकलता है तो वो आपके पास बाहर की ओर झुकता है, अंदर की ओर झुकता है, आगे की ओर झुकता है या बिल्कुल नहीं झुकता, तो उसका झुकाव किस ओर होता है? अंदर की ओर होता है जब वह मोड़ पर घूमता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कि जब हम रबड़ के गद्दे वाले सीट पर बैठते हैं या गद्दे पर लेटते हैं तो उसका आकार परिवर्तित हो जाता है, ऐसे पदार्थ में पाया जाता है। तो ऐसे पदार्थ में क्या पाया जाता है? संचित ऊर्जा पाई जाती है। यानी हमारे पास जब हम रबड़ के गद्दे वाले सीट पर बैठते हैं या गद्दे पर लेटते हैं तो उसका आकार परिवर्तित हो जाता है, तो ऐसे पदार्थ में पाया जाता है क्या? संचित ऊर्जा। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा नियम इस कथन को वैध ठहराता है कि द्रव्य का न तो सृजन किया जा सकता है और न ही विनाश। यानी द्रव्य क्या होता है? पदार्थ। कहने का अर्थ है कि वह कौन सा नियम है जिसके अनुसार पदार्थ को न तो बनाया जा सकता है और न ही नष्ट किया जा सकता है। तो वो आपके पास कौन सा नियम है? ऊर्जा संरक्षण नियम। यानी energy can neither be created and no, sorry बच्चों, द्रव्यमान संरक्षण नियम, ऊर्जा संरक्षण नियम नहीं। ऊर्जा में तो न तो ऊर्जा को बनाया जा सकता है और न ही नष्ट किया जा सकता है। हमें यह दिया गया है कि किसी भी द्रव्य को न तो नष्ट किया जा सकता है और न ही बनाया जा सकता है। ये हमारे पास कौन सा है? द्रव्यमान संरक्षण नियम। आगे चलिए, अब आता है द्रव्य को, द्रव्य में, द्रव में आंशिक या पूर्णतः डूबे हुए किसी ठोस द्वारा प्राप्त उछाल की मात्रा निर्भर करती है। तो द्रव्य में जो आंशिक या पूर्णतः डूबे हुए किसी ठोस द्वारा प्राप्त उछाल की मात्रा निर्भर करती है, तो वो द्रव ठोस द्वारा हटाए गए द्रव की मात्रा पर, according to the Archimedes principle, यानी कोई भी द्रव में आंशिक या पूर्णतः डूबे हुए किसी ठोस द्वारा प्राप्त उछाल की मात्रा निर्भर करती है। तो वो किस पर निर्भर करती है? यानी जैसे हमारे पास कोई वस्तु को हम द्रव में डुबोते हैं तो वो वस्तु नीचे जाएगी, तो वो आपके पास पूर्णतः या आंशिक रूप में डूबती है, तो वो किस उछाल पर निर्भर करती है? उस द्वारा हटाए गए द्रव्यमान की मात्रा पर। कौन सा द्रव्यमान? द्रव का द्रव्यमान, यानी हटाए गए द्रव्यमान द्रव का है तो उसके ऊपर निर्भर करेगी कि वो आपके पास उछाल कैसा रखती है।
यानी जब भी कोई वस्तु तैरती है तो वो अपने द्वारा हटाए गए भार, यानी अपने द्वारा हटाए गए द्रव के भार से क्या हो, हल्की हो, यानी तभी वो तैर सकती है। यानी उसका अगर हटाया गया द्रव्यमान जो द्रव का है या द्रव का जो भार है वो कम रह जाता है अपने भार से, तो वो वस्तु डूब जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, लैंप की बत्ती में तेल चढ़ता है क्योंकि, यानी हमारे पास लैंप की बत्ती में जो तेल चढ़ता है वो किसके दम पर चढ़ता है? वो चढ़ता है कैपिलरी एक्शन, उसे कहते हैं कैपिलरी क्रिया के कारण, कोशिकताओं क्रिया के कारण। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कि सुई का पानी के ऊपर तैरने का कारण क्या है? तो सुई जो पानी के ऊपर तैरती है वो किस कारण तैरती है? पृष्ठ तनाव यानी सरफेस टेंशन। नेक्स्ट क्वेश्चन, पानी से निकलने पर सेविंग ब्रश के बाल आपस में चिपक जाते हैं, इसका कारण क्या है? तो सेविंग ब्रश के जो बाल हैं आपस में जो चिपक जाते हैं उसका कारण भी बच्चों पृष्ठ तनाव है। यानी जैसे ही हम सेविंग ब्रश को पानी से बाहर निकालते हैं तो उसके सारे बाल आपस में चिपक जाते हैं, इसका कारण पृष्ठ तनाव है, सरफेस टेंशन है। चलिए नेक्स्ट, द्रव की बूंद की आकृति गोलाकार होने का कारण क्या है? जैसे ही पानी ऊपर से गिरता है तो बूंद रूप में क्या है, नीचे आता है, जैसे मैंने डॉट्स दिखाए हैं। तो पानी जब ऊपर से गिराया जाता है तो बूंद रूप में गिरता है, तो इसका कारण क्या है अपने पास है पृष्ठ तनाव, सरफेस टेंशन। यानी वैसे पृष्ठ तनाव होती क्या है? पृष्ठ तनाव होती है फोर्स पर यूनिट लेंथ, इसकी यूनिट होती है न्यूटन, न्यूटन पर मीटर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास है कि यदि लोलक की लंबाई चार गुनी कर दी जाए तो लोलक के झूलने का समय होगा। तो यानी जो टाइम पीरियड होता है वो कितना होता है? Two pi root L by G. ये हमारे पास क्या है, टाइम पीरियड है पेंडुलम का। तो जैसे वो पूछता है कि पेंडुलम हमारे पास कभी भी उसकी लेंथ अगर हमने चार गुना कर दी और तो अब उसका कार्यकाल कितना होगा। तो देखो लंबाई ऊपर है तो इसको हम चार से गुणा कर देते हैं। इसका कहने का अर्थ ये है कि लंबाई अगर हम चार गुणा कर दें तो अब नया उसके झूलने का समय क्या होगा, तो चार जैसे वर्गमूल से बाहर आएगा तो कितना बन जाएगा बच्चों, दो। अब हमारे पास जो लोलक के घूमने का समय है वो दो गुना हो जाएगा, डबल हो जाएगा। वॉशिंग मशीन का कार्य सिद्धांत है, यानी वॉशिंग मशीन किस बल के ऊपर काम करती है, तो ये आपके पास अपकेंद्रण पर काम करती है। और जो आपके कपड़े सुखाती है तो वो किस पर काम करती है, उपकेंद्रण पर। यानी आपके पास अपकेंद्रण बल लगता है, जिसके कारण हमारे पास कपड़े बीच की बीच की साइड आएँगे और क्या है कि कपड़े धुलते रहेंगे। और अगर हम सुखाने की बात करें तो कपड़े बाहर की तरफ चिपक जाते हैं और उनसे पानी निकल जाता है, तो वो वॉशिंग मशीन का ड्रायर है। तो वॉशिंग मशीन में कपड़े सूखते हैं, वो किस बल के कारण सूखते हैं? तो वो अपकेंद्रण बल के कारण सूखते हैं। और <clears throat> इसी तरीके से दही है, दही से जब मक्खन निकालते हैं तो हमारे पास यही प्रक्रिया है। इसी तरीके से दूध से क्रीम निकालते हैं तो भी यही प्रक्रिया है। कौन सा बल काम करता है? अपकेंद्रण। और इसके विपरीत जो बल होता है वो कौन सा होता है? अभिकेंद्रण। दोनों केंद्र से जुड़ते हैं। ये अपकेंद्रण बल केंद्र से बाहर की तरफ लगता है और अभिकेंद्र बल अभिकेंद्र बल केंद्र की ओर लगता है जब वृत्तीय पथ में कोई वस्तु चक्कर काटती है। जैसे ये वस्तु है, इसकी रेडियस are है, तो हमारे पास जब वस्तु चक्कर काटती है तो इस त्रिज्या की त्रिज्या के साथ केंद्र की ओर लगेगा तो ये अभिकेंद्र है, और अगर बाहर की तरफ लगता है तो अपकेंद्रण बल है। तो यानी इन दोनों का सूत्र जो होता है वो सेम होता है, एम वी स्क्वायर बटे आर. इन दोनों का सूत्र क्या है? एम वी स्क्वायर बटे आर. अगर आपसे पूछ ले कि अपकेंद्रण और अभिकेंद्रण बल का सूत्र क्या लिया जाता है तो एम वी स्क्वायर बटे आर लिया जाता है। और इसी के साथ याद रखना, अगर हम यूँ लिख दें we square बटे आर, एम को बाहर कर दें तो ये आपके पास अभिकेंद्रीय त्वरण कहलाता है। इसे हम सेंट्रीपिटल या सेंट्रीफ्यूगल एक्सेलरेशन भी कहते हैं। चलिए, एक लिफ्ट में किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष भार वास्तविक भार से कम होता है जब लिफ्ट जा रही है। यानी आपके पास जब लिफ्ट ऊपर या नीचे जाती है तो दोनों में क्या होता है? जब लिफ्ट ऊपर जाती है तो वास्तविक भार बढ़ता है और जब लिफ्ट नीचे आती है तो वास्तविक भार घटता है। यानी जैसे लिफ्ट नीचे आए तो हम अपने आप में हल्का महसूस करते हैं और जब लिफ्ट ऊपर जाती है तो हम अपने आप में कैसा महसूस करते हैं? भारी। तो यही पूछा गया है कि एक लिफ्ट में किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष भार वास्तविक भार से कम होता है जब लिफ्ट जा रही है। तो जब लिफ्ट समान गति से या त्वरण के साथ कहाँ जाती है? नीचे। तो हम बात करेंगे समान गति से जाएगी तो त्वरण खत्म हो जाएगा, यानी त्वरण के साथ कहाँ जाती है? नीचे। तो जब त्वरण के साथ नीचे जाती है तो हम अपने भार में क्या महसूस करते हैं? कमी महसूस करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका रिलेशन याद रखना, जब ऊपर की तरफ जाए तो फॉर्मूला ये लगाया जाता है M G plus M A, यानी टोटल भार निकालने के लिए, यानी ये बल लगता है। जब ऊपर जाते हैं तो लिफ्ट में हमारे ऊपर बल जो लगता है, हम एक्स्ट्रा भार महसूस करते हैं, वो बल कितना होता है? एम ए होता है। और जब हम लिफ्ट में कहाँ आते हैं? नीचे की तरफ आते हैं, तो हमारे पास भार कैसा होता है? M G minus M A. तो यानी अब नीचे की तरफ आओगे तो हमारे भार में कितनी कमी आती है? एम ए कमी आती है। चलिए अब आती है पानी में।
लोहे की सुई डूब जाती है लेकिन जहाज़ तैरता रहता है, यह किस सिद्धांत पर आधारित है? ये आपका आर्किमिडीज प्रिंसिपल पर आधारित है। यानी आपके पास समुद्री जहाज़ तो क्या तैरता है, लेकिन एक लोहे की कील है वो डूब जाती है। यानी जो समुद्री जहाज़ है इसके द्वारा जो हटाया गया जल है उसकी मात्रा क्या होती है, समुद्री भार के भार से ज़्यादा होती है। यानी समुद्री जहाज़ के द्वारा हटाया गया जो द्रव है, जो जल है, उसका भार उसके खुद के भार से क्या होता है, ज़्यादा होता है। इसलिए उस पर जो बायोन्ट फोर्स लगता है, उत्प्लावन बल लगता है, वो ज़्यादा लगता है, जिसके कारण वो समुद्री जहाज़ तैरता रहता है। लेकिन कील जो है वो अपने भार से कम जो द्रव है वो हटा पाती है, यानी जो जल है वो कम भार में हटा पाती है, जिसके कारण कील आपकी उत्प्लावित बल से ऊपर नहीं उठ सकती, जिसके कारण उस पर उत्प्लावन बल कम लगता है और वो कहाँ चली जाती है, नीचे। तो इसलिए लोहे की कील डूब जाती है। तो इसका सिद्धांत किसने दिया, आर्किमिडीज ने। पानी के एक गिलास में एक बर्फ़ का टुकड़ा तैर रहा है। जब बर्फ़ पिघल पिघलती है तब पानी के स्तर पर क्या प्रभाव पड़ता है, यानी तब पानी के स्तर पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो हमारे पास पानी का स्तर उतना ही रहेगा जितना पहले था। क्यों ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो बर्फ़ है वो पानी के अंदर जब डूबती है तो उसका कितना हिस्सा बाहर रहता है, तो बर्फ़ का जो डूबने के साथ अंदर की ओर रहता है वो नौ बटे दस भाग रहता है और हवा में रहता है वो एक बटे दस भाग रहता है। तो इसलिए बर्फ़ जब पूरी तरह पिघल जाती है तो हमारे पास बर्तन में जो भरा पानी है उसका स्तर क्या रहता है, उतना ही रहता है, उसका आयतन उतना ही रहता है, उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो भारहीनता की अवस्था में एक मोमबत्ती की ज्वाला का आकार हो जाएगा। यानी भारहीनता में, भारहीनता का मतलब है जहाँ शून्यता हो, हमारे पास मोमबत्ती की ज्वाला कैसी रहेगी, तो मोमबत्ती की ज्वाला वैसी ही रहेगी जैसी वो जल रही है, यानी इस पर कोई प्रभाव नहीं होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसकी इकाई न्यूटन मीटर नहीं है? तो बल की है, ऊर्जा की, कार्य की या गतिज ऊर्जा की। तो आपका आंसर क्या है, बल। यानी बल की इकाई खुद न्यूटन होती है, ना कि मीटर के साथ। तो ये तीनों कार्य हैं। कार्य की इकाई क्या होती है, न्यूटन प्रति मीटर हो, न्यूटन मीटर होती है। तो आपके पास न्यूटन मीटर जो इकाई है वो कार्य की, ऊर्जा की और गतिज ऊर्जा के लिए लागू होती है, जबकि न्यूटन मीटर है तो इसलिए बल की इकाई क्या होती है, सिर्फ न्यूटन होती है, न्यूटन मीटर नहीं। तो वस्तु को गर्म करने पर उसके अणुओं की गति क्या होती है? जैसे ही हम वस्तु को गर्म करते हैं तो उसके अणुओं की गति या उसके कणों की गति बढ़ जाती है, तो की चाल बढ़ जाएगी, यानी वो तेज़ गति से दौड़ेंगे।
इनमें से कौन उष्मा का मात्रक नहीं है? यानी कैलोरी है, डिग्री सेल्सियस, जूल या किलो कैलोरी। तो डिग्री सेल्सियस आपका उष्मा का मात्रक नहीं है, which is not be the unit of heat. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें जब जल ऊंचाई से गिरता है तो उसका ताप, यानी जब जल ऊंचाई से गिरता है तो उसका ताप क्या होगा? तो उसका ताप क्या होता है? बढ़ जाता है। यानी जैसे जल ऊंचाई से गिरता है तो उसमें घर्षण होगा, घर्षण के कारण तापमान में क्या आती है? बढ़ोतरी आती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कि चावल को पकाने में कहाँ अधिक समय लगेगा? यानी समुद्र तट पर पकाएँ, शिमला में पकाएँ, माउंट एवरेस्ट पे पकाएँ, समुद्र की गहराई पर पकाएँ। तो अगर हम माउंट एवरेस्ट पर जाएँगे तो चावल को पकने में समय अधिक लगेगा। क्यों? ऊंचाई के साथ वायुमंडलीय दाब घट जाता है, जिससे क्वथनांक भी घट जाता है, और क्वथनांक घटने से जल की गुप्त उष्मा भी कम हो जाती है, यानी जिसे हम लेटेंट हीट बोलते हैं, लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन जो पानी की है वो कम होगी। कहाँ पर? ऊंचाई पर। क्यों? क्योंकि वहाँ पे बॉइलिंग पॉइंट कम हो चुका है। किसके कारण? एटमॉस्फेरिक प्रेशर के कारण। तो इसलिए चावल का पकना कहाँ पर लंबा समय लेगा? माउंट एवरेस्ट पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, वह ताप जिस पर बर्फ, पानी और उष्मा संतुलन में रहता है कहा जाता है। यानी वह ताप जहाँ बर्फ और पानी और वाष्प तीनों एक साथ मिलते हैं उसे हम क्या कहते हैं? Water triplet point, triple point बोलते हैं, त्रिक बिंदु। देखने को कैसे मिलता है बच्चों? जैसे आपके पास बर्फ़ है, बर्फ़ को आप देखोगे तो इसके ऊपर भाप सी उठती नजर आती है, तो देखो वाष्प भी बन गया। दूसरा, बर्फ़ को अगर आपने पानी के बर्तन में, किसी बर्तन में रखा हुआ है तो इसके चारों तरफ क्या नज़र आएगी? पानी के साथ बूंद नज़र आएगी। तो ये देखिए आप, तीनों तापमान एक ही तापमान पर मौजूद हैं। तो जैसे बर्फ़ से जुड़ा हुआ हिस्सा वो ठोस है, दूसरा हिस्सा वाष्प है, और उसके साथ जुड़ा हुआ तीसरा हिस्सा क्या है? द्रव भी है। तो आपके पास एक साथ तीनों जो अवस्थाएँ हैं वो मौजूद रहती है संतुलन में, उसे वाटर ट्रिपलेट पॉइंट कहते हैं। किसी द्रव का वाष्पीकरण होने से उसका तापमान होगा, तो उसका तापमान क्या होगा? घटेगा। यानी आपके पास जैसे हाथ पे पेट्रोल रखते हो तो आपको कैसा महसूस होता है? ठंडा। उसके ठंडे महसूस होने का कारण वाष्पीकरण ही है, क्योंकि उसका क्वथनांक कम होता है और आसानी से वाष्पीकृत हो जाता है। जो द्रव आसानी से वाष्पीकृत होते हैं उन्हें हम वोलेटाइल कहते हैं।
यानी अति वाष्पीकृत पदार्थ होते हैं वो। जैसे ही तापमान पर उनको हाथ पे रखा जाता है या बाहर छोड़ा जाता है तो आसानी से वाष्पशील हो जाते हैं। तो इसलिए उनका तापमान पूछे तो वो तापमान के प्रभाव को क्या करते हैं, कम करते हैं। तो इसलिए हमारे पास उस द्रव का वाष्पीकरण होगा तो उसका तापमान क्या होगा, कम होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न तापी इंजनों का अनुप्रयोग कहाँ होता है? तो निम्न तापी इंजनों का जो अनुप्रयोग है वो कहाँ होता है? रॉकेट प्रौद्योगिकी में होता है। तो रॉकेट प्रौद्योगिकी में अगर आपसे पूछे कि किस प्रकार के इंजन का प्रयोग होता है तो निम्न तापी इंजनों का प्रयोग किया जाता है। वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण क्या है? तो वायुमंडल में जो प्रकाश की स्कैटरिंग होती है इसे बोलते हैं, प्रकाश के विसरण का अर्थ है स्कैटरिंग, यानी प्रकाश का प्रकीर्णन होना। तो उसका कारण हमारे पास क्या मुख्य है? धूलकण। तो धूलकण का मतलब डस्ट पार्टिकल। तो डस्ट पार्टिकल की वजह से आपके पास क्या होता है? स्कैटरिंग फिनोमेना, जिसके कारण आकाश का रंग कैसा नजर आता है आपको? नीला नजर आता है। आकाश का रंग नीला प्रतीत होता है किसके कारण है? प्रकीर्णन के कारण। तो प्रकाश का अगर प्रकीर्णन होगा तो उसके कारण आपको आकाश का रंग कैसा दिखेगा? नीला। मृग तृष्णा बनने का कारण है, तो मृग तृष्णा क्या होती है? ऑप्टिकल मिराज, यानी जिसे हम प्रकाशीय भ्रम कहते हैं। प्रकाशीय भ्रम के कारण मृग में प्यास लगी होती है। मृग की जो प्यास है वो उसे हर वृक्ष के नीचे एक तालाब दिखाती है, यानी रेगिस्तान में मृग को गर्मियों के दिनों में हर वृक्ष के नीचे तालाब नजर आता है। उस तालाब का नज़र आने का कारण एक प्रकाशीय भ्रम होता है। ये प्रकाशीय भ्रम किससे पैदा होता है? ये आपके पास पूर्ण आंतरिक परावर्तन से पैदा होता है। T I R total internal reflection से पैदा होता है। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन किस कंडीशन में चलता है? क्रिटिकल एंगल पे चलता है। और हमेशा याद रखना, जो आपके पास पूर्ण आंतरिक परावर्तन होगा वो हमेशा संघन माध्यम से प्रकाश आएगा और वापस उसी में ही मुड़ेगा, तब होता है। इसी तरीके से हीरे का चमकना है, वो भी कारण क्या है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन। पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है जब प्रकाश जाता है, जैसे जल से कांच में जाए या वायु से कांच में जाए या हीरे से कांच में जाए या वायु से कांच में, तो हमारे पास हीरे से अगर कांच में जाता है तो उसका क्या होगा? पूर्ण आंतरिक परावर्तन। बाकियों में क्या है? जल से जैसे कांच में जाता है तो आपके पास ये कैसा माध्यम है? विरल, और ये कैसा है? संघन। इसी तरीके से वायु से जल में जाए तो विरल से क्या है? संघन, और वायु से कांच में जाए तो फिर से विरल से क्या है? संघन। लेकिन हीरे से कांच में जाएगा तो क्या है? संघन से संघन माध्यम।
हीरे से कांच में जाने का अर्थ है संघन से संघन माध्यम है, तो संघन माध्यम में ही प्रकाश जाना चाहिए, उससे बाहर ना जाए। तो इसीलिए जब प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन होगा किस कंडीशन में? हीरे से कांच वाले में। आगे किस गुणधर्म के कारण पानी से भरे बर्तन में डुबाई गई छड़ी मुड़ी हुई प्रतीत होती है? तो कोई भी चीज़ क्या है, पानी में रखने पर आपको ऊपर उठी हुई नजर आ जाए, नंबर एक, टेढ़ी मेढ़ी नजर आ जाए, सबका कारण क्या है? अपवर्तन यानी रिफ्रैक्शन। रिफ्रैक्शन के कारण आपको बर्तन जो पानी से भरा है उसमें कोई भी कील या आपने डुबा रखी है वो उठी हुई नजर आएगी, सिक्का रख रखा उठा हुआ नजर आएगा, पेंसिल आपने छड़ आपने खड़ी कर रखी है तो वो टूटी हुई नजर आती है। चलिए, सूर्य ग्रहण कब होता है? तो सूर्य ग्रहण प्रतिपदा को होता है। प्रतिपदा का अर्थ अमावस्या के दिन होता है, यानी सूर्य आपके पास किस दिन होता है? अमावस्या के दिन। प्रकाश का वेग सर्वप्रथम किसने ज्ञात किया था? Who discover the velocity of light? तो किसने खोजी थी? प्रकाश बनाया है राम ने, तो याद रखो रोमर। यानी सूर्य किसकी देन है? राम की। आप कहते हैं कि भगवान ने दिया है तो राम, राम से याद रख लेना आप रोमर। तो सूर्य के प्रकाश का खोज करता कौन था? वेग का, यानी वेग को डिनोट किससे किया जाता है? सी। और आया कितना था? तीन गुणा दस की पावर आठ मीटर प्रति सेकंड, ये प्रकाश का वेग है। और किसने खोजा था? रोमर ने। कब खोजा था? जब सूर्य का सूर्य ग्रहण लगा था। किस ग्रह पर? बृहस्पति पर। तो बृहस्पति पर जो सूर्य ग्रहण लगा था उस दौरान उस रोमर ने प्रकाश के वेग की खोज की थी। नेक्स्ट, प्रकाश में ध्रुवण की घटना से यह सिद्ध होता है कि प्रकाश तरंगें होती हैं। तो दोनों तरह की होती है, तरंग भी होती है और कण दोनों के समान होती है। तो प्रकाश ध्रुवण की घटना से यह सिद्ध होता है कि आपके पास प्रकाश तरंगें कैसी होती है, तो वो तरंग भी और कण रूप दोनों में मौजूद होता है, पार्टिकल नेचर और वेव नेचर। प्रकाश का वेग अधिकतम होगा किसमें? तो प्रकाश का वेग अधिकतम किसमें होगा? निर्वात में होगा, यानी शून्यता में होगा, जहां आपके पास कोई ग्रेविटी नहीं है। ग्रेविटी क्या होती है? जीरो अंतरिक्ष में। चलिए, मध्यम के ताप में, माध्यम के ताप में वृद्धि के साथ प्रकाश की गति क्या होगी? यानी आपने माध्यम का ताप बढ़ा दिया है, अब प्रकाश के वेग पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो इससे कोई प्रभाव नहीं पड़ता, यानी वैसी ही रहती है जैसी वो पहले चल रही थी, यानी प्रकाश का वेग वही रहता है जो पहले था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य ग्रहण के समय सूर्य का कौन सा भाग दिखाई देता है? तो सूर्य ग्रहण जब लगता है तो सूर्य का कौन सा भाग दिखाई देता है?
किरीट दिखाई देता है। किरीट हमें क्या करता है? नजर आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश तरंग किस प्रकार की तरंग है? तो इन्हें क्या कहते हैं आप? अनुप्रस्थ तरंगे। और वैसे क्या होती है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, यानी आपके पास वैद्युत चुंबकीय तरंगें, और इनको वैसे हम नॉन मैकेनिकल वेव यानी अयांत्रिक तरंगें कहते हैं। अयांत्रिक तरंगों का अर्थ है जिसको चलने के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, डेसिबल होता है। डेसिबल को किससे शो करते हैं आप बच्चों? डीबी। डेसिबल किसकी इकाई है? ध्वनि के स्तर को मापती है। तो आपके पास एक ध्वनि के स्तर का मापन क्या होता है? डेसिबल होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, सोनार अधिकांशतः प्रयोग में लाया जाता है कहाँ? तो ये आपके पास नौसेना चालकों द्वारा प्रयोग में लाया जाता है। सोनार, सोनार क्या चीज़ होती है? जो साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग होती है। आपसे अगर कहे कि समुद्र की गहराई का मापन करना है तो किसके आधार पे होता है? सोनार। सोनार होती है साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अशुद्धियों के कारण द्रव का क्वथनांक क्या होगा? तो अशुद्धियों के कारण द्रव के क्वथनांक में परिवर्तन जो आता है वो बढ़ने का आता है। तो आपके पास द्रव का क्वथनांक क्या होगा? बढ़ जाएगा। जैसे अशुद्धि की बात करें आप, जैसे आप एक साधारण पानी उबालते हो तो आपके पास 100 डिग्री सेल्सियस पे उबल जाता है। जैसे आपसे कभी पूछे कि जल में हमने चार चम्मच नमक मिलाकर एक गिलास पानी में और उबाल करना है तो वो जल अब बॉयल होगा, क्वथित होगा किस ताप पर? तो ऑप्शन जैसे दे दे 100 डिग्री सेल्सियस पे, 100 डिग्री से अधिक पर, तो आंसर क्या है? 100 डिग्री से अधिक पर जाएगा। क्यों? क्योंकि अब उसमें अशुद्धि मौजूद होती है और अशुद्धियाँ मौजूद होने से पानी का जो क्वथनांक है वो बढ़ जाता है। उसे कहते क्या है बच्चों? एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, यानी एलिवेशन का मतलब होता है बढ़ाव, किस में? क्वथनांक में। तो क्वथनांक में बढ़ोतरी आती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, कमरे को ठंडा किया जा सकता है कैसे? तो फ्रिज कैसे ठंडा होता है बच्चों? कंप्रेस्ड गैस से होता है, संपीड़ित गैस से होता है। वैसे ही कमरे में अगर हम संपीड़ित गैस को छोड़ दें तो कमरा क्या होगा? ठंडा हो जाएगा। तो संपीड़ित गैस को छोड़ने पर कमरा क्या होगा? ठंडा हो जाएगा। तो ये थे बच्चों आज की वीडियो के हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। वीडियो कैसी लगी लाइक और शेयर जरूर करना। धन्यवाद।